CCA की और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाएं।
पिछली बार इस्ती दिया था मोदी ने, मोदी को दिया था।
मोदी को दिया था आपने। हम्म।
हाँ मोदी ने दिया था। एक तो मोदी ने न्यू दिया था, सब तो पहले मैं मारी मेरी बात सुने, यो काम तो हमने करना है, मारे मोदी बोरी तारीख जाना नहीं।
हम्म। हम्म। हम्म।
मारे जो जुआन मरिया करते इतने सरहद पे, लेकिन उनमें कोई कमी को नहीं आई।
हम्म। हम्म।
जवान मारे वहीं मरे जो देहात में तो जवान जाओ मारे सारे, और वह कोई कमी को नहीं आई उनमें।
हम्म। हम्म।
मोदी ने हम तो जवाना के लिए वोट दिया था।
हम्म। वोट दिया था।
हाँ
और क्या अब अग्निवीर के सवाल पर नाराजगी है?
हाँ तकड़ी नाराजगी है भाई अग्निवीर पे भी।
हम्म।
जो ही औरत तैयार होके बच्चा जाएगा वो चार साल में वापस भेज देंगे तो वो फिर क्या करेगा।
हम्म। हम्म।
दस साल में यार बेरोजगारी कितनी बढ़ी।
हम्म।
हम्म?
हम्म।
महंगाई देखो आप, पानी का मुद्दा देखो यार, हमारे डिग्गी है, हैं डिग्गी में पाइप तो सरकार ने दबवा दी है, लेकिन हमारे डिग्गी में पानी तो नहीं आता।
हम्म। हम्म। अच्छा, पाइप लग गई है, खाली पाइप पड़ी है, सूखी है।
हाँ हाँ खाली, हाँ खाली पाइप है, हाँ जाके देखो आप क्या करेंगे भाई।
हम्म।
औरतें बेचारी कपड़े कौन धंधे आधे मैल के रहे हैं, क्यों नहर का पानी हो तो सफाई मिले, क्या दे दिया भाई है
हम्म। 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 मन
हाँ लिया भाई, ये
सरकार। भाई साहब
बना लिया।
पटकनी देनी है हमने।
हुड्डे की बनावांगे हमें और हुड्डों को इसमें ले आवांगे।
हम्म।
यो देखो अपन के करे के नहीं किसानों के लिए मुद्दा है किसान का, अगर किसान पिटेगा नहीं तो उसके साथ सारी जात पिटेंगी।
हम्म। हम्म। हम्म, सही बात है। हम्म। जनता।
2014 के बाद अब तक नरेंद्र मोदी ने साढ़े अठारह लाख करोड़ रुपया पूंजीपतियों का राइट ऑफ कर दिया, यानी माफ कर दिया।
हम्म। हम्म। हम्म।
देश के 14 करोड़ रजिस्टर्ड परिवार हैं किसानों के और उनका एनपीए साढ़े आठ लाख करोड़ है, संख्या 50 करोड़ होगी।
हम्म। हम्म। हम्म।
यार साढ़े आठ करोड़ रुपया अगर वो माफ करता है तो 50 करोड़ लोगों को राहत मिलती है, खुशी मिलती है।
हम्म। हम्म।
लेकिन उसने 150 करोड़ लोगों का यार 18 लाख करोड़ माफ कर दिया।
हम्म। हम्म।
दूसरा, नीतियां ऐसी कर दी, नहरों में पानी नहीं है, बिजली इतनी महंगी कर दी, कोई बिल नहीं भर पा रहा, बेरोजगारी इतनी कर दी।
हम्म। हम्म।
Haryana के युवाओं के साथ तो इसने इतना बड़ा धोखा कर। इस भाई का भतीजा है, एच सी एस लेवल का बंदा है, बी एस सी कर रहा है, अच्छे अंक हैं, उसको डी ग्रुप में लगा दिया।
हम्म।
20,000 की नौकरी खातर वो नहरों पर फिरा है, जबकि उसको लगना था सी ग्रुप या बी ग्रुप की अच्छी नौकरी में।
कांग्रेस ने बनावे है।
हुड्डा ने बनावे भाई, हुड्डा ने।
कांग्रेस में डाल रहे हैं। हाँ जी, हुड्डा को डालेंगे।
हाँ,
नाराजगी भाजपा को क्यों नहीं?
उसने
नाराजगी न्यू से भाई दस साल है हमारा पानी आई, पानी बिना करा के।
हम्म। पानी नहीं आ रहा अभी तक गांव में।
हाँ, नहर में पानी आंदा नहीं,
इस मोदी ने जमा
हम्म।
नहाना ही पानी कोई नहीं आड़ा
नाश करके धर दिया।
हम्म।
हाँ
है,
हम्म। हम्म।
हाँ,
हम्म।
तो साई मरने वाला काम हो रहा है, हैं?
हम्म। हम्म।
सिलेंडर पाँच सौ का भरा कर दे, ग्यारह सौ का कर दिया इसने।
हम्म।
क्या करें गरीब आदमी।
बात यह है भाई, सेंटर में तो देखांगे आगे, और Haryana में लठ गाड़ दिया है और पटकनी देंगे पूरी।
आपको कुछ कहना? हाँ जी, बोलिए। हाँ जी,
अल्ले सौ बात,
चलिए, ताऊ ने बात कर दी, सौ बात की एक बात, लट गाड़ दी है और इस बार पटकनी होने वाली है।
सौ बात की एक बात। हाँ।
CCA में आपका स्वागत है। हम अभी Haryana की हांसी सीट पर है। हांसी का ये umra gaon है।
इस सीट पर पिछली बार जो भाजपा से यहाँ चुनाव जीते थे विनोद बयाना, वही इस बार उनके फिर से उम्मीदवार हैं। कांग्रेस से राहुल मक्कड़ लड़ रहे हैं, जो पिछली बार जजपा से लड़े थे, इस बार उन्होंने जजपा छोड़ के अब कांग्रेस में है।
सारे उठे काम को लगा।
कांग्रेस में हम वैसे अभी बता दें, जो tau अभी हमारे सामने से निकले हैं, यहाँ गांव का जोड़ है, यहाँ शाम को लोग, या तालाब है, यहाँ पर शाम को लोग अपनी भैंसों को, अपने पशुओं को नहलाने आते हैं। इसलिए हम यहाँ पर आए हैं क्योंकि यहाँ पर अभी इस वक्त नौजवान, बुज़ुर्ग, महिलाएं गांव की सब मिलेंगे। किसान हैं यहाँ पर गांव के, आइए उनसे बात करते हैं और समझते हैं क्या चुनावी रुझान है। बहुत कुछ हुआ है Haryana में पिछले तीन चार सालों में, उन चीज़ों पर भी, उन आंदोलनों पर भी बात करेंगे और वो कितना प्रभाव कर रहे हैं इस चुनाव को। राम राम tau. Tau क्या नाम हुआ अपना?
साधु राम है भाई।
तो tau खेती कर रहे हो?
हाँ खेती करे भाई।
अच्छा जी।
हाँ।
तो आप किसान हो tau, ये बताओ, दस साल हो गए सरकार को यहाँ भाजपा की, उससे पहले भी इन्हीं की, मतलब केंद्र में भी भाजपा की सरकार थी।
हाँ। हाँ। हाँ हाँ हाँ।
दस साल आपके लिए कैसे रहे, किसानों के लिए कैसे रहे हैं?
हमारे लिए तो कुछ भी नहीं रहे भाई।
हम्म।
ठीक है, सात आठ महीने तो दिल्ली पड़े रहे हमें।
हम्म।
ठीक है, हमारी कोई सुनाई हुई नहीं, कोई नहर में टोपा पानी का आंदा नहीं, मतलब कि सारी चीज़ की समस्या है।
हम्म। हम्म। हम्म।
और चाहे या सरकार भी हमने समस्या कर दी हो कांग्रेस की,
बेरोजगारी।
हम्म।
फिर अगर कहीं उन तीनों बेरा पड़ जाए भाई, और इसमें Haryana में और भी लोग बसे हैं, उतनी कल पछाड़ देंगे हम।
हम्म। हम्म। हम्म।
यो काम है। और बेसंग जाके वो तीनों बताए भी दिए भाई, इब काल मतलब कर, करियो चाहिए नहीं, ये उससे भी मुंडा काम है, फिर पटकनी दे देंगे पूरी।
हम्म। हम्म। तो इस बार लेकिन पटकनी देने की सोच रहे हैं, तगड़ी दे रहे हैं।
हाँ हाँ, तकड़ी तकड़ी सोच है, हाँ तकड़ी सोच है, हाँ तकड़ी।
अच्छा ठीक है। तो ये बताइए, आप कह रहे हैं हम किसान आंदोलन में भी गए थे सात आठ महीने, इस गांव से कई लोग किसान आंदोलन में भी गए थे, कुछों से हमारी भी मुलाकात हुई थी, अभी हम उनसे भी थोड़ी देर में बात करेंगे।
हाँ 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 सात आठ महीने गए। हाँ। हाँ हाँ। हाँ हाँ।
ये बताइए कि इस किसान आंदोलन का, क्योंकि तेरह महीने आंदोलन चला, यहाँ के टोल प्लाजो में भी चला, दिल्ली के बॉर्डरों पर भी चला, उसका कितना असर इस आंदोलन में होने वाला?
हाँ हाँ। हाँ चले था। सारा ही असर है भाई, सारा ही असर है।
हम्म। हम्म।
असर तो हमारे तो हाथ में यो है, बता दी का, और तो हमारा तो ऊपर तक में हमने पानी दिया नहीं कि मैं जो एमएससी पर वो मांगा थे वह दी नहीं, बाकी फिर ये हमारा हाथ में इतना है, इतनी उरे हमारा कहते तो पटकनी दे दें हमें पूरी बस।
हम्म। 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 वोट है। अच्छा, ये भाजपा वाले जिनकी सरकार रही है, अभी दुष्यंत भी अलग हो गया जजपा, वो
तो दूसरी अंदर भी हमने पटकनी दी थी, क्यों हमने इससे ही तो वोट दिए, और यो भाज गया विरोधी पार्टी में, फिर विरोधी पार्टी में भाजना तो हमने इतनी पटकनी दे दी भी थी, इब न्यू कहने लगा हमने न्यू कौन बेरा था जन कल्याण की भावना के थी।
हम्म। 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 विरोधी पार्टी। हम्म।
तो ये तो ये बताइए, अब ये दुष्यंत भी जो है वो कह रहा है कि हम जो सरकार में थे पाँच साल, हमने चौदह फसलों पर एमएसपी लगाई, ऐसा आपको कुछ उसका असर महसूस हो रहा?
ठीक है। हाँ हाँ। ना ना कोई असर नहीं पड़ा।
हम्म।
वो तो ये अपनी फ्रेम बना रही है कु, कुछ नहीं असर पड़ा उसका।
हम्म। अच्छा।
फिर बाकी भी उसका एहसास हो रहा है।
हम्म।
वो परसों भी टीवी पर बोल रहा था अब मैंने जन भावना का न्यू एहसास नहीं था भाई तेरे गले न्यू बन जाएगी।
हम्म। हम्म। हम्म।
उसी तो एक सोचा तने कुर्सी थी और ईब टाल है।
हम्म।
ईब आगे सुधरेगा तो आगे क्या आगे देखी जाए फिर ईब कल तो इस सरकार ने पटकनी देनी देनी है।
इस बार लेकिन जन भावना का एहसास दिलवाओगे।
हाँ हाँ किसाना का तो यह पूरी एकता है।
तो ये बताइए, पिछली बार कहाँ वोट किया था आपने?
पिछली बार स्थिति दिया था मोदी ने मोदी को दिया था हाँ मोदी ने दिया था।
मोदी को दिया था आपने? हम्म।
एक तो मोदी ने न्यू दिया था सब तो पहले मैं मारी मेरी बात सुने।
हम्म। हम्म।
यो काम तो हमने करना है मारे मोदी बोरी तारीख जाना नहीं।
हम्म।
मारे जो जुआन मरिया करते इतने सरहद पे लेकिन उनमें कोई कमी को नहीं आई।
हम्म। हम्म।
जवान मारे वहीं मरे जो देहात में तो जवान जाओ मारे सारे और वह कोई कमी को नहीं आई उनमें।
हम्म। हम्म।
मोदी ने हम तो जवाना के लिए वोट दिया था।
हम्म। वोट दिया था।
हाँ।
और क्या अब अग्निवीर के सवाल पर नाराजगी है?
हाँ तकड़ी नाराज़गी है भाई अग्निवीर पे भी।
हम्म।
जो हाँ जो हाँ हाँ।
क्योंकि जवानों के नाम पर वो वोट मांगते थे, लेकिन वहीं जवानों की अब नौकरी मतलब ये कर दी है अग्निवीर।
अग्निवीर हाँ।
हम्म।
जो औरत तैयार होके बच्चा जाओगा वो चार साल में वापस भेज देंगे तो वो फिर क्या करेगा?
हम्म। राम राम ताऊ, क्या नाम हुआ अपना?
राम राम भाई। अजीत नाम भाई।
अच्छा ताऊ, तो ये बताओ, आप भी खेती कर रहे हो?
हाँ जी।
हाँ जी।
हाँ खेती करा।
तो आप इनकी तरह नाराज़ हो या आप खुश हो सरकार से?
ना नाराज़ है भाई सरकार से।
आप सरकार से नाराज़ हैं।
हम्म, बिल्कुल दस साल में यार बेरोजगारी कितनी बढ़ी।
हम्म।
हम्म, महंगाई देखो आप, पानी का मुद्दा देखो यार, हमारे डिग्गी है, हैं डिग्गी में पाइप तो सरकार ने दबवा दी है, लेकिन हमारे डिग्गी में पानी तो नहीं आता।
हम्म। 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 अच्छा, पाइप लग गई है, खाली पाइप पड़ी है, सूखी है।
हाँ हाँ खाली, हाँ खाली पाइप है, हाँ जाके देखो आप क्या करेंगे भाई।
हम्म।
औरतें बेचारी कपड़े कौन धंधे आधे मैल के रहे हैं, क्यों नहर का पानी हो तो सफाई मिले।
हम्म। हम्म।
क्या दे दिया भाई, है दे दिया।
हम्म। हम्म। हम्म।
देखो हमने उसका आगे अपील करी थी भाई, ये देख लीजिए जोड़ देख लो, यहाँ को रास्ता है, पशु टपे कटे हैं, ये गरीब आदमी मकान नहीं, माटी गड़वाओ और कट दे, माटी गड़वाओ और कट दे।
चलिए, ये सवाल मैं महिलाओं से भी करूंगा, लेकिन आप लोगों की भी राय मैं जानना चाहूँगा कि है ना।
बिल्कुल भाई साहब, अब की बार है नहीं, हम सरकार को बदलने जा रहे हैं और बिल्कुल बदलेगी भाई साहब।
हम्म। अच्छा, पिछली बार कहाँ वोट किए थे?
जाने को दिए थे भाई साहब, भाजपा को दिए थे, बिल्कुल जमा खुश हो के बिल्कुल।
किसको? भाजपा को दी थी आपने? बयाने को। हम्म।
और हरियाणा से हमारी कोई दुश्मनी भी नहीं भाई, हम
हम्म। पार्टी से नाराजगी है,
हाँ
हाँ बिल्कुल बिल्कुल
उम्मीदवार से नहीं।
पार्टी थी है
बिल्कुल।
हम्म।
अगर आप हमारा काम करोगे तो हम नाराज़ क्यों होंगे।
चलिए, मेरा एक सवाल।
पाँच सौ रुपया सिलेंडर ये भी वो पाँच सौ में देने तो को नहीं, वो लागू तो घोषणा तो कर दी।
हम्म। अच्छा, एक चीज़ बताइए, ये मोदी सरकार बार बार कहती है कि भाई हमने किसानों के लिए किसान सम्मान निधि शुरू करी, जो पाँच सौ रुपये महीना, तो हंस रहे हैं इसलिए मेरे को भी हंसी आ गई।
हाँ
हाँ हाँ सर
तो मेरा फ़र्ज़ बनता है किसानों से ये पूछना, क्योंकि इसकी जो नाराज़गी है मैंने और भी किसानों से सुनी। आप बताइए, आपका क्या कहना है उस पर, वो जो पाँच सौ रुपये महीने का जो आ,
के सिस्टम है भी
भाई पाँच सौ वाली सुन ले भाई, इतनी किस्त गेट दी मारे तो मेरे तो एक डेढ़ कनाल ज़मीन है भाई, आज लगे एक अठन्नी को नहीं आई, सारे कागज़ को सारे तैयार करके दे रखे हैं भाई, कित गई वो किस्त?
हम्म। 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 हम्म।
पाँच सौ रुपये भी ना गेट दिया और कट्टा में तो दस किलो खाद
हम्म। हम्म।
कम कर दिया,
खाद कम कर दिया,
तो थी कम कर, खाद
सब्सिडी खत्म करके चौदह सौ
सब्सिडी खत्म होगी।
सब्सिडी खत्म कर दी और कर दिया, क्या कर होती
चार सौ कट्टा आ गया
तो मतलब
कुछ नहीं भाई।
चौदह सौ।
जितना 500 आ रहा है उससे ज़्यादा का नुकसान कर दिया इन्होंने।
भाई तमी मीडिया वाले क्या करो नहीं, सौ बातों की एक बात है,
हम्म।
हाँ।
तो हमने तो पटकनी देनी है भाई, कल
देनी है, चलिए पटकनी देनी है, ये मन बना लिया, ये कह रहे हैं मन बना
पटकनी देनी देनी है भाई। हाँ मन बना लिया भाई, ये
सरकार भाई साहब
लिया।
पटकनी देनी है हमने।
हुड्डे की बनावांगे हमें और हुड्डों को इसमें ले आवांगे।
हम्म।
यो देखो अपन के करे के नहीं किसानों के लिए मुद्दा है किसान का।
हम्म।
अगर किसान पिटेगा नहीं तो उसके साथ सारी जात पिटेंगी।
हम्म, सही बात। हम्म।
अगर किसान सुरक्षित है तो सारी सुरक्षित है।
अरे आधी महिला तो भी पूछे
अभी करते हैं, अभी महिलाओं से भी बात करेंगे।
हम्म।
तो एक ये सवाल, आप नौजवान हैं, मनदीप, मनदीप हमको किसान आंदोलन पर भी मिले थे, ChalChitra Abhiyaan हमारी CCA की डॉक्यूमेंट्री फिल्म बन रही है, उसमें भी उनका एक, उस फिल्म में भी हमारे एक किरदार हैं।
आगे आगे दे दो भाई।
मनदीप, किसान आंदोलन पर तो आप रहे, उसके उस पर भी बात होगी, लेकिन उसके साथ साथ एक बड़ा एक और आंदोलन हुआ जंतर मंतर पे, जो Haryana की जो पहलवान थीं बेटियां, उन्होंने कई बड़े गंभीर आरोप लगाए थे यौन शोषण के, और उनके साथ बहुत उन पर मतलब पुलिस का भी जुल्म हुआ जंतर मंतर पे, काफ़ी कुछ हुआ। उसका कितना असर है? किसान आंदोलन का तो tau ने बता दिया कि इस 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 चुनाव में असर हो रहा है, उस चीज़ का कितना रोष है या नौजवान मतलब सब में ही?
देखिए भाई साहब, अकेले किसान आंदोलन या अकेले खिलाड़ी आंदोलन का प्रभाव नहीं है।
हम्म। हम्म।
पिछले दस साल से जब पहले कांग्रेस की सरकार थी तो महंगाई से त्रस्त आकर उनकी जो गलत नीतियाँ थी, लोगों ने उसके खिलाफ जाके नरेंद्र मोदी को चुना था।
हम्म। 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 हम्म।
और नरेंद्र मोदी ने कहा था कि मैं ना खाऊंगा ना खाने दूंगा, पंद्रह लाख रुपए खाते में आएंगे, दो करोड़ रोजगार होंगे और सौ स्मार्ट सिटी बनाऊंगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
ऐसी ऐसी बातें की, किसानों को कहा कि मैं एमएसपी दूंगा, किसानों को कहा कि मैं कर्ज मुक्ति करूंगा।
हम्म। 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 हम्म।
दो हज़ार तेरह में पूरे भारत के सभी मुख्य
मतलब यही कहा था कि स्वामीनाथन आयोग की सारी वो जो है वो लागू होंगी।
लागू करूंगा।
हम्म।
दो हज़ार तेरह में ये एमएसपी कमेटी का चेयरमैन था जो सभी राज्यों के मुख्यमंत्री थे, और इसने कहा था कि जब मैं अगर सत्ता पे आया तो एमएसपी गारंटी कानून दूंगा।
हम्म। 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 हम्म।
इस उम्मीद के साथ आम आदमी ने उसको वोट दिया था। किसी अकेले किसान ने, आम आदमी वो है जो कमा के खाता है, छोटा दुकानदार है, मजदूर है, किसान है, कर्मचारी है, उन्होंने इससे काफ़ी उम्मीदें थी।
हम्म। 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 हम्म।
लेकिन इसने तो जैसे ही गिरगिट रंग बदलता है ना, जैसे ही सत्ता पे पहुंचा तो इन्होंने सारी नीतियां एक एक करके किसान को बर्बाद कर दिया। कृषि कानून ले आए, भूमि अधिग्रहण बिल ले आए, मजदूरों को गुलाम बनाने के लिए मजदूरों के बिल ले आए, स्कूलों को बंद कर करके इनकी जो है शिक्षा को बंद करके आम गरीब आदमी के बच्चे जो पढ़ लिख के कुछ बन जाते थे उनको ख़त्म करने के लिए इन्होंने स्कूलों को बंद कर दिया।
हम्म। हम्म। हम्म।
राशन कार्ड पे जो पहले मिलती थी जो सुविधाएं वो ख़त्म कर दी।
हम्म।
अकेला खिलाड़ी नहीं, अकेला किसान नहीं, पुलवामा देखिए आप, सैनिक देश के, ये कहता है कि मैं देश को झुकने नहीं दूंगा। पुलवामा दुनिया का एकमात्र ऐसा आतंकवादी हमला है जिसकी अब तक जांच नहीं हुई है। पहले कहता था कि मैं दो अगर सिर हमारे कटेंगे तो चार लेके आऊँगा।
हम्म।
यार पुलवामा में पचास सैनिक शहीद हो गए, दो सौ अपंग हो गए, ना उनको शहीद का दर्जा दिया, ना उनको मुआवजा दिया, ना उनकी जांच करवाई।
हम्म।
तो किस प्रकार का यह देश का प्रधानमंत्री है? और पूछने पे कहता है कि ये जुमला था, दो करोड़ की नौकरी, कर्ज मुक्ति, ये सारे अमित शाह कहता है कि ये जुमला था। वो खुद मानते हैं कि हम झूठे हैं।
हम्म। हम्म।
तो भाई इनकी नीतियाँ जो है वो दमनकारी हैं, पूंजीपतियों की सरकार है। आम आदमी को महंगाई की मार से मर रहा है, बिजली, पानी, शिक्षा, चिकित्सा इतनी महंगी कर दी है कि आम आदमी तो प्राइवेट स्कूल को हाथ भी नहीं लगा सकता।
हम्म। हम्म। हम्म।
जो तीन तीन चार चार हज़ार रुपये महीने की फीस है, आम आदमी यार मजदूर का बच्चा कहाँ से लिया होगा? जो दिहाड़ी करते हैं, खेती किसानी करते हैं, वो तो स्कूल और हॉस्पिटल की दीवारों को हाथ भी नहीं लगा सकते।
हम्म। हम्म।
इतना महंगा इलाज हो गया, इतनी महंगी वो हो गए। तो अकेला किसान नहीं, हर पब्लिक देश की जो कमा के खाता है, गरीब तबका, मध्य वर्ग है, पूरे के पूरा BJP से तंग है और वो बदलाव के लिए वोट डालेगा।
आप कह रहे हो कि बड़े पूंजीपति के अलावा सभी इनके खिलाफ खड़ी हो गई जनता।
हाँ, 2014 के बाद अब तक नरेंद्र मोदी ने साढ़े अठारह लाख करोड़ रुपया पूंजीपतियों का राइट ऑफ कर दिया, यानी माफ़ कर दिया।
हम्म। हम्म। हम्म।
देश के चौदह करोड़ रजिस्टर्ड परिवार हैं किसानों के और उनका एनपीए साढ़े आठ लाख करोड़ है, संख्या पचास करोड़ होगी।
हम्म। हम्म। हम्म।
यार साढ़े आठ करोड़ रुपया अगर वो माफ़ करता है तो पचास करोड़ लोगों को राहत मिलती है, खुशी मिलती है।
हम्म। हम्म।
लेकिन उसने डेढ़ सौ करोड़ लोगों का यार अठारह लाख करोड़ माफ़ कर दिया।
हम्म। हम्म।
दूसरा, नीतियाँ ऐसी कर दी, नहरों में पानी नहीं है, बिजली इतनी महंगी कर दी, कोई बिल नहीं भर पा रहा, बेरोजगारी इतनी कर दी।
हम्म। हम्म।
Haryana के युवाओं के साथ तो इसने इतना बड़ा धोखा कर। इस भाई का भतीजा है, एच सी एस लेवल का बंदा है, बीएससी कर रहा है, अच्छे अंक हैं, उसको डी ग्रुप में लगा दिया।
हम्म।
बीस हज़ार की नौकरी खातर वो नहरों पर फिरा है, जबकि उसको लगना था सी ग्रुप या बी ग्रुप की अच्छी नौकरी में। Haryana से बाहर के बिहार, यूपी, मध्य प्रदेश, राजस्थान के बंदों को यहाँ तहसीलदार लगाया जा रहा है, प्रोफेसर लगाया जा रहा है, एसडीओ लगाया जा रहा है।
हम्म। हम्म, इसकी नाराज़गी हमने कई जगह सुनी थी कि बाहर के लोगों को यहाँ नौकरियां लग रही हैं, Haryana की नहीं लग रही है सरकारी उसमें।
हाँ, तो बिना खर्ची बिना पर्ची की जहाँ तक बात है, Haryana कौशल रोजगार के डायरेक्टर को इन्होंने इसलिए सस्पेंड करना पड़ा कि उसके ऑफिस में पैसे मिले, वो पर्ची लेके नौकरियां लगा रहा था।
हम्म। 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 हम्म।
एचपीएससी के चेयरमैन को इसलिए इस्तीफा देना पड़ा कि उसके घर डेढ़ करोड़ रुपए कैश में मिले और साथ में पर्ची मिली। तो ये किस मुंह से कहते हैं कि हमने बिना खर्ची बिना पर्ची पब
हम्म। हमें कुछ लोग मिले हैं लेकिन जिन्होंने कहा है अभी पिछले छः महीनों में बहुत सारी भर्तियां उन्होंने खोली अचानक चुनाव से छः महीने पहले। कुछ लोग हमें ऐसे ज़रूर मिले थे जिन्होंने कहा था कि भाई हमारे बच्चों की बिना खर्चे की वहाँ पर
जो नौकरियां लगी, मैं बोल तो रहा हूँ ना, जो भाई बीटेक, एमटेक, बीएससी करके सी और बी की लगने चाहिए थे, वहां पर तो लगा दिए बिहार एमपी के बंदे तहसीलदार, और Haryana के लोग जो पढ़े लिखे थे उनको डी ग्रुप में पानी पिलाने में लगा दिए।
हम्म। ग्रुप डी में मिल रही है। हम्म। हम्म। हम्म।
यार ये बताओ, पानी पिलाना और पौधों को पानी देना नौकरी है क्या?
हम्म। हम्म। ये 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 नाराज़गी कई जगह हमने सुनी है कि ग्रुप डी की नौकरियां जो मतलब जिन लोगों ने M A M Phil P H D किया है उनको भी ग्रुप डी की नहीं नौकरियां मिल रही हैं यहाँ पर, क्योंकि ग्रुप ए ग्रुप बी की वैकेंसीज ही नहीं खुली हैं काफ़ी देर से। आप CCA की वीडियोस देखेंगे, चुनावी हमारा जो सफ़र रहा है तो आपको पता चलेगा ये शिकायत कई लोगों की रही है। जी साहब, क्या नाम हुआ आपका?
सुभाष नाम भाई।
अरे इधर क्या उड़ान लिया भाई, मेरी माँ से जाऊँ मैं
अभी आते अभी।
इसकी मासी
जाऊँ।
हाँ जी, हाँ जी, आपको कुछ कहना
इससे बात करो आप।
बात यह है भाई, सेंटर में तो देखांगे आगे और Haryana में लठ गाड़ दिया है और पटकनी देंगे पूरी।
हाँ जी बोलिए। हाँ जी,
अल्ले सौ बात,
चलिए, ताऊ ने बात कर दी, सौ बात की एक बात, लट गाड़ दी है और इस बार पटकनी होने वाली है।
सौ बात की एक बात। हाँ।
चलिए सुभाष जी, आपका भी ये कुछ मत है पटकनी वाला जो ताऊ बोल कर गए, आपका कुछ और है?
बिल्कुल है भाई, जमा छक लिए BJP सरकार ते, इब कांग्रेस की बनावांगे।
आपका भी है। हम्म हम्म किसको वोट किए थे पिछली बार?
BJP को दिए थे भाई।
ले, ये तो मतलब ये पूरा गांव में इतने सारे लोगों ने BJP को वोट करी थी पिछली।
हाँ, एक तरफा BJP को दिए थे।
अच्छा जी, इतनी नाराजगी हो गई।
हाँ जी। काम तो कोनी करया किमे भी।
हम्म हम्म
कोई जमींदार आदमी है, कोई पानी की व्यवस्था नहीं, कोई खाद बीज की व्यवस्था नहीं।
हम्म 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 वैकेंसियाँ कितनी खुली हैं आपके लिए?
अरे एक एंगल तो दुखी है।
गांव में कितने लोग की नौकरियां लगी हैं?
मेरे गांव में तो लगे होंगे मेरे ख्याल में दस बारह बालक लगे होंगे अभी दस साल में, वो भी डी ग्रुप में लगे हैं।
दस सालों में इतनी डी ग्रुप में लगे हैं। अच्छा, ए और बी की बड़ी दिक्कत है यहाँ, खुल नहीं रही है।
हम्म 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 हम्म।
चलिए हम अभी आगे भी बात करते हैं। वहाँ जोड़ के नीचे और भी कुछ लोग खड़े बैठे हैं, बिल्कुल पेड़ के नीचे छाँव में, और उस तरफ शायद महिलाएं अभी, महिलाएं भी उधर ही हैं। ठीक है, आइए महिलाओं से भी बात करते हैं, सबसे ज़रा पता करते हैं क्या रुख बन रहा है इस चुनाव का। राम राम जी, बात हो जाएगी जी दो मिनट? हाँ जी, राम राम माता जी, क्या ठीक हो जी?
राम राम भाई, ठीक सा।
अच्छा, नहीं चुनाव के बारे में बात कर रहे हैं, चुनाव आने वाला है, क्या सोच रहे हैं आप लोग, कहाँ वोट करने की इस बार सोच रहे हो?
हाँ।
कांग्रेस ने बनावे है।
उड्डन बनावा भाई, उड्डन।
कांग्रेस में डाल रहे हो? हाँ जी, हुड्डा को डालेंगे।
हाँ।
नाराजगी भाजपा को क्यों नहीं?
उसने
नाराजगी न्यू से भाई दस साल है मारे पानी आई, पानी बिना करा के।
हम्म पानी नहीं आ रहा अभी तक गांव में।
हाँ, नहर में पानी आंदा नहीं,
उस मोदी ने जमा
हम्म
नहाना ही पानी कोई नहीं अड़े
नाश करके धर दिया।
हम्म
हाँ
हैं।
हम्म हम्म
पानी को नहीं भाई साहब।
हाँ।
हम्म हम्म हम्म
तिसाए मरने वाला काम हो रहा है, हैं।
सिलेंडर पाँच सौ का भरा कर दे, ग्यारह सौ का कर दिया इसने।
हम्म
क्या करें गरीब आदमी।
जमी जमींदार की तो बहुत मरस है, हैं।
बहुत दिक्कत हो रही है उससे महंगाई। हम्म हम्म
तो जमींदार की तो मरे मरस है चौगरदे ते।
हम्म अच्छा, एक चीज़ बताओ, आप लोग जो आंदोलन हुआ था तेरह महीने का किसान आंदोलन, Haryana से बहुत सारी महिलाएं भी उसमें जुड़ी थी, आप लोग भी जुड़े थे उसमें?
हाँ।
बीच में गए थे कहीं?
नहीं हम
ओड़ा तो पहुंचण को नहीं पाए भाई, गई थी मारी, गई थी
आप नहीं पहुंच? हाँ,
वहाँ तो कौन गए
मारे ते
आप गए थे?
ना।
आप गए थे?
ना।
नहीं, अच्छा, यहाँ टोल प्लाजे पर गए थे या मतलब जा नहीं पाए?
हाँ वहाँ तो गए थे,
हाँ।
हाँ।
गए हाँ गए थे वहाँ
कहाँ गए थे? टोल प्लाजे पर? टोल प्लाजे पर गए थे।
हाड़ तो गए थे
अच्छा, कितनी बार गए थे उधर?
दो तीन बार।
तीन बार।
तीन बार गए थे, ठीक है।
हाँ।
वो अनुभव आपके कैसे रहे? क्योंकि मतलब बोला जाता था कि Haryana की औरतें तो भाई घरों से बाहर ही कम ही निकलती है, लेकिन आप तो वहाँ आंदोलन में भी शामिल हुए, कैसे रहे आपके वो अनुभव?
हम्म।
कि करिया तो कोई नहीं फिर किमें
किस किसी रह गई कि मैं करया तो कोनी।
हम्म।
हैं? बात तो घनी है उठे थे बन बनया तो कोई नहीं किमें।
धक्के धक्के खुआए कि मैं करया तो कोनी।
हम्म। हम्म।
हाँ।
तेरह महीना लगे।
हाँ।
हाँ।
ठीक है। अच्छा ये बताओ मुझे, दो Haryana की बेटियां बहुत बड़े आंदोलन पर बैठी थी, पहलवान थी, उनने कहा हमारे साथ शोषण हुआ था, तो उनकी भी बात नहीं मानी गई, उस पर आप लोग में कितनी नाराज़गी है?
खूब नाराजी है
घनिए है
हम्म?
खूब नाराजी।
घनिए है।
नाराज़गी है इसका वोट पर असर करेगा आपके उस?
हाँ करांगे।
अच्छा, तो महिलाओं के लिए कुछ किया है इस सरकार ने दस सालों में?
कुछ नहीं करया कुछ भी नहीं करया
मारा खातर कुछ नहीं कर रखा
कुछ नहीं किया।
कुछ भी।
है हैं। मारा तो लाठी तो हाथ में सब भैंस मारा आगे बैठी से भैंस वही बैठी मारी।
बेटियों के स्कूल हैं? अच्छा, तो ये लाठी
हाँ।
के करा था ये?
भैंस के लिए है या खट्टर के लिए है?
ये
ये खट्टर का
<laughs> लाठी आप दिखा रहे हैं।
देख दो खटरा खटरा हमने कड़ा पाओ था लाठी मारना।
हम तो मैसे हाथ ले रहे
हाँ जी।
खटर कित पाओ था लाठी मारना हमने।
भाई। खट्टर तो दिखाइए कौन दे हैं?
अच्छा ठीक। अच्छा।
पर्ची पड़ा है नहीं जदावा है नहीं कोई नहीं
हम्म।
क्या न मारा थे अपनी करनी आपे जाओगा हमने हमने क्या न मारना आपकी करनी आपे जाओगा।
अंदर है। हैं?
हम्म।
हाँ और
अच्छा, ये बेटा बेटी आपके बालकों को, लड़कियों को या नौकरियां में लगी हैं कोई किसी की सर?
कुछ नहीं लगे
कुछ नहीं।
नहीं?
हम्म।
नहीं।
हाँ जी, आपसे बात करते हैं जी।
क्या करोगे बोलो?
नमस्कार जी। नहीं चुनाव आ रहे, क्या नाम हुआ बेटा? एक मिनट बैठ जाऊं जी आपके साथ।
हाँ हाँ बैठो।
Thank you. क्या नाम हुआ जी आपका?
नाम है जी सुरेंद्र।
तो बाबू जी क्या आप खेती करते हैं, क्या करते हैं?
हाँ खेती करते हैं।
खेती करते हैं।
हाँ जी।
कितनी ज़मीन है अपनी?
ज़मीन तो यही पाँच चार किला है।
पाँच चार किला है।
हाँ जी।
पिछली बार कहाँ वोट किया?
पिछली बार पिछली बार वोट किया आज़ाद उम्मीदवार को, जो हमारे गांव का मतलब सुल्तान मलिक था उसको।
हम्म। मल्लिक जो था। हाँ।
हाँ हाँ जी।
हम्म। तो इस बार
इस बार वोट करेंगे कांग्रेस को।
ऐसा क्यों मन हो गया कांग्रेस को करने का?
मनो ये हो गया जी, मतलब ये है कि भाई कहीं भी इस सरकार ने कोई साथ नहीं दिया जमींदार का।
हम्म।
हम्म?
किसान परेशान है।
किसान परेशान है। पानी है अपने यहाँ, एक सुंदर नहर है जो अपने एरिया में पानी लग रहा है, उसमें मतलब पैंतालीस दिन का एक हफ्ता बना रखा है, उसमें पैंतालीस दिन में भी टेल के ऊपर पानी नहीं पहुंच रहा।
हम्म। हम्म। हम्म।
अपने ये डिग्गी है, इसमें कोई पानी नहीं है गांव में।
हम्म। हम्म।
मतलब
आपका क्या नाम है सर?
बता दे भाई, विकास है।
विकास है।
विकास।
हाँ जी।
क्या करते हो विकास?
कुछ नहीं, खेती करते हैं जी।
खेती करते हो तो कुछ नहीं क्यों बोल रहे हो?
हाँ जी।
और बड़ी मेहनत का काम होता है, मुझे जितना सुना है खेती।
हाँ।
तो विकास, कितना विकास आया है यहाँ गांव में?
कुछ विकास नहीं जी गांव में।
अच्छा।
ले ले
गांव में सरकारी अस्पताल है, उसमें एक भी तो मैडम नहीं है, एक भी डॉक्टर नहीं है अच्छा।
हम्म। अच्छा।
सरकारी हॉस्पिटल जो आम आदमियों का है
अस्पताल है,
हम्म।
उसके अंदर एक भी मैडम नहीं है।
सरकारी स्कूल में आप कह रहे हो?
नहीं नहीं, अस्पताल में
अस्पताल में?
अस्पताल में।
अच्छा, डॉक्टर कोई भी नहीं, मतलब मैडम उस नर्स भी नहीं है, कुछ भी नहीं।
हफ्ते में दो बार भी डॉक्टर नहीं आते।
अच्छा।
हाँ।
लेडीज़ का भी नहीं है, आदमी का भी नहीं है, किसी चीज़ का डॉक्टर नहीं है। दवाई लेने जाते हैं तो दवाई नहीं पाती, खांसी की दवाई ख़त्म हो रही है, अब यहाँ पे आ नहीं रही है।
हम्म। हम्म। हम्म।
भैंसों का अस्पताल है, उसके अंदर जाते हैं, पर्ची लिख के दे देते हैं, मेडिकल से ले आओ दवाई।
हम्म। अच्छा, यहाँ नहीं मिलती दवाई कोई?
नहीं, कोई दवाई नहीं आती सरकारी अस्पताल में।
तो खुद खरीदनी पड़ती है आपको या क्या?
हाँ, खुद खरीदनी पड़ती है मेडिकल से।
हम्म। हम्म। और इन बंदों का जो हॉस्पिटल है, मतलब हॉस्पिटल तो बता दिया, स्कूल जो है दोनों के
मरिए सुभाष राय।
स्कूल है, स्कूल स्कूल अच्छे हैं दोनों सरकारी।
सरकारी स्कूल ठीक चल रहे हैं।
हाँ, स्कूलों में सुविधा भी ठीक है, स्टाफ भी ठीक है स्कूलों में।
हम्म। हम्म। मतलब हम्म, खेल गांव तो मैं गया हूँ उमरा का, वो तो देखा है मैंने, यहाँ का बहुत बड़ा, यहाँ का आप लोग कभी हिसार आएंगे हमारे दर्शक तो यहाँ umra gaon आके यहाँ का एक बहुत बड़ा इनका ग्राउंड है।
खेल गांव उमरा के नाम से है वैसे तो। हाँ।
इस बार हमारे पास समय नहीं है आपको दिखाने का, नहीं तो ज़रूर जाते हैं। बहुत बड़ा ग्राउंड है, काफ़ी स्पोर्ट्स की सुविधाएं हैं। उसकी मतलब उम्मीद हम यही कर सकते हैं कि ये एक उदाहरण है जो गांव-गांव में होना चाहिए हिंदुस्तान में। जी आप तो चले गए। अरे अरे भैंस गई ऐसे, चलो लो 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 लो, देखो देखो देखिए, बहुत मेहनत का काम होता है खेती का। भैंस को नहलाना भी इतना आसान नहीं होता है जो लोग सोचते हैं। वो बेचारी नहा के बाहर आ रही थी, वापस भेज दिया नहलाने। चलो ठीक है। हाँ जी आओ जी विकास जी।
हाँ जी।
तो अब मुझे बताओ, ये ग्राउंड कब खुला था आपके यहाँ पर?
स्कूल ग्राउंड खेलने वाला नहीं नहीं, खेलने वाला स्कूल तो बहुत ज़्यादा साल से खुल रहा है,
हाँ जी, ये फिर से आपकी तो नहीं है ये फिर से? नहीं, अच्छा ठीक है, हाँ। अच्छा, मतलब ऐसा इस सरकार में नहीं बना, पहले का ही है।
पहले का है, बहुत पहले का ही, कांग्रेस की सरकार से भी पहले का ही है।
पहले का। अच्छा, मतलब बिल्कुल ही ठीक है।
हाँ जी।
तो कभी आएंगे आप लोग यहाँ पर, इस ग्राउंड को ज़रूर देखिएगा। मतलब ये एक उदाहरण है कि गांव में किस तरह की फैसिलिटीज़ होनी चाहिए लोगों के पास, किस तरह के ग्राउंड, ताकि नौजवान लड़के लड़कियां अपने एक छोटी उम्र में ही उनको सुविधाएं मिलें ताकि वो आगे जाके अच्छे खिलाड़ी बन सकें। और खिलाड़ियों की बात करते हैं।
खिलाड़ी बहुत ज़्यादा है जी हमारे गांव में, उमरा गांव में खेल गांव उमरा है, उसमें खिलाड़ी बहुत ज़्यादा है।
हम्म, हम्म, हम्म। कोई अ, मतलब अ, इंडिया को रिप्रेजेंट करिए हम्म, थोड़े से बताओ जैसे।
हाँ, बहुत ज़्यादा जी, बहुत ज़्यादा मेडल लेके आए हैं।
हम्म,
बाकी इतनी नॉलेज तो है नहीं जी मेरे को मेडलों के बारे में।
हम्म, हम्म, ठीक है। अच्छा चलो, खिलाड़ियों की बात कर रहे हैं तो खिलाड़ियों का भी एक, महिला खिलाड़ियों का एक बहुत बड़ा आंदोलन हुआ था।
हाँ, पूनम मलिक है जो खेल इंडिया में हमारे गांव के खेल के आई है।
हम्म, हम्म, हम्म। नहीं, मैं कह रहा हूँ कि ये एक, अ, महिला खिलाड़ियों का एक आंदोलन हुआ था, अ, जो मेडल भी लाई थी साक्षी मलिक और अ, विनेश फोगाट।
हाँ जी।
एक नाराज, उनका कहना था कि उनके साथ बहुत शोषण हुआ, यौन शोषण हुआ है वहाँ पर।
गलत होया।
उनके साथ बहुत ज़्यादा गलत हुआ है जी।
हम्म, हम्म।
सरकार, इस सरकार में बहुत ज़्यादा गलत हुआ है खिलाड़ियों के साथ, बहुत ज़्यादा नाराज़गी है Haryana में,
Haryana में कितनी नाराज़गी है इस बात को लेकर? चुनाव पर उसका असर हो रहा है?
बहुत ज़्यादा हो रहा है जी।
हम्म।
हम्म।
आपको भी आपके गांव से मतलब पिछली बार अ, कितने भाजपा को वोट गए थे?
भाजपा को वोट का तो पता नहीं जी मेरे को कितने गए थे कितने नहीं।
हम्म, चलो। अच्छा ये बताओ, भाजपा के बारे में एक धारणा है यहाँ Haryana में, एक धारणा है कि चुनाव होता है जाट नॉन जाट, वो धारणा टूटेगी इस बार या वो धारणा ही धारणा है बस?
हाँ जी। हाँ जी। नहीं टूटेगी वो धारणा, ज़रूर टूटेगी, वो नहीं रहेगी अब की बार।
हम्म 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 हम्म
कांग्रेस सरकार आएगी और BJP जाएगी।
हम्म। कांग्रेस की तरफ ज़्यादा लगाव है या भाजपा से नाराज़गी ज़्यादा है?
भाजपा से नाराज़गी ज़्यादा है।
ज़्यादा है। तो आपको विकल्प सबसे बड़ा कांग्रेस लग रहा है तो इसलिए उधर जा रहे हो।
हाँ, कांग्रेस के लिए जा रहे हैं।
हम्म हम्म। और जजपा होती तो शायद उधर भी जाते, लेकिन वो तो किसान आंदोलन में इधर रही।
किसानों में हाँ।
आप गए थे किसान आंदोलन में?
नहीं जी, मैं किसान आंदोलन में नहीं गया।
नौजवान विकास किसान यहाँ पर किसान आंदोलन में क्यों नहीं गया?
नहीं जाने पाते जी, घर पे एक ही हैं इसलिए।
अच्छा, फिर किसी एक को तो देखना पड़े।
हाँ, घर भी तो ज़रूरी है जी।
हाँ नहीं, बात ठीक है फिर। हाँ बिल्कुल बिल्कुल। किसान आंदोलन में ये भी होता था जिसमें घर में एक से ज़्यादा होते थे खेत देखने के लिए, फिर वो लोग जाते थे, कोई घर देख का काम देखता था, कोई आंदोलन देखता था।
घर पे भी तो ज़्यादा काम
तो जो लोग नहीं आए थे उनके भी आंदोलन में इस योगदान को कम मत आंकना, वो भी गांव में रहकर खेत जो देख रहे थे वो भी एक बहुत बड़ा योगदान ही था इस आंदोलन का।
जाइए ना एक बारी।
खैर विकास जी, बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद।
हमारी यहाँ पर आज umra gaon में, हांसी कला सीट के umra gaon में बुज़ुर्गों से भी बात हुई, नौजवानों से भी बात हुई, महिलाओं से भी बात हुई, समझने की कोशिश है, खास करके यहाँ भी किसानों से ही बात हुई और समझने की ये कोशिश थी कि किन मुद्दों पर, क्योंकि जात धर्म से थोड़ा ऊपर उठ के मुझे लगता है कि मुद्दों पर बात करने की ज़रूरत है। आ, सरकारी अस्पताल पर भी यहाँ पर बात हुई, खेती पर तो बात हुई हुई। सरकार पलटेगी या नहीं पलटेगी इसके बारे में तो हम अभी आपको कुछ नहीं कह सकते, हम सेफोलॉजिस्ट नहीं हैं, लेकिन एक नाराज़गी पिछली बार के मुकाबले बिल्कुल स्पष्ट नज़र आ रही है, खास करके किसानों में, कई जगह मजदूरों में भी। क्या चुनावी नतीजे होंगे वो तो आठ तारीख को ही पता चलेगा अगले महीने। तब तक आप CCA के साथ जुड़े रहे। बहुत बहुत धन्यवाद।
अरे भाई दो मिनट फिर ताई और का ले लेंगे।